काफी सही तो हे पोक्स वेलकम बैक तो माई चैनल आज होने वाला है रिव्यू बजाच की पलसर एनस वन सिक्स्टी का तो वीडियो में बने रही है वीडियो बहुत मजा आने वाला और पलसर पैंस के लिए तो मस्ट वाच है तो वीडियो जरूर देख लेगा फिर्लो श।ICK वीडियो बहुता क्षबया पेख प्लसरिण का वणने वें वेह झाला पिरो वेलेगा तो राइट नाव एम राइडिंग दा बजाज पलसर नस वन सिक्स्टी और काफी रिफाइंड लग रही है काफी स्मूद लग रही है गेर शिफ्ट काफी अच्छे हैं एक बार रुक्के में आपको वाकराउंड दे देता हूं इस गाड़ी का अच्छली यह गाड़ी बीएस फोर बजाज पलसर वन सिस्टी है और सिल्वर कलर में है यह बाइक लिट्रल तो एक बार आपको गाड़ी का वाकराउंड दे दता हूं मैं इसके आइडलिंग की साउंड भी आप सुन सकते काफी अच्छे लग रही है आल्वेस हेड लाइट अन का फीचर है इसमें एक बार आपको एक्जास्ट नोट चुना देता हूं काफी सही तो तो थोड़ा सच चलाएंगे इसके बाद एक प्रॉपर रिव्यू अच्छे काफी स्मूफ है बहुत ही अच्छी लग रही है और ब्रेकिंग भी काफी अच्छी है अब भी गाड़ी का टर्निंग रेडियस पता चलेगा बहुत ही आसानी से टर्न होगी है और जैसे कि MS है तो नेकेड स्पोर्ट स्ट्रीट पाइटर बाइक है तो टर्निंग रेडियस काफी अच्छा है और वाकी बाते रुप करके करते हैं इसकी एक्जास्ट की बात करें तो इसकी एक्जास्ट है अंडर बेली एक्जास्ट जो कि बहुत अच्छी साउंड करती है और इधर आपको कुछ भी बाहर एक्ष्ट्रा दिखाई नहीं देता है क्योंकि अंडर बेली एक्जास्ट है सामने की बात करें तो आपको बहुत अच्छा से एक हेडलाइट मिल जाता है काफी बड़ा लग रहा है काफी कूल और यहाँ पर पाइलेट लैंप्स आपको मिल जाते हैं इंडिकेटर्स जो है वो हैलोजन है और पीछे भी सेम हैलोजन इंडिकेटर्स है फॉक्स क्लिप ओन हैंडिकेटर्स बहुत ही अच्छा लगते है और यहाँ पर आपको मिलता है नॉव इसका मतलब कि यह कार्बूरेटर्ड बाइक है पीछे देखा जाए तो आपको मिल जाता है इधर साड़ी गार्ड और यह जो टेल लैंप है यह पलसर का सिगनेचर स्टाइल कोई भी देख के बता सकता है कि यह पलसर है और यह टेल टाइडी काफी ही क्लीन लगती है काफी अच्छी लगती है काफी प्रीमियम और यहाँ आपको मिल जाती है एनस वन सिफ्टी के बैजिंग ग्राइब रेल्स काफी अच्छे हैं सीट की बात करें तो थोड़ा सा यह हाडर साइड पर है यहाँ पर आपको बंप दिया गया है ताकि जो पिलियन है वह आगे की तरह स्लिपना हो जाए यहाँ पर बहुत अच्छा एक टैंक पैड मिल जाता है काफी अच्छी सब कुछ मिल जाता है यहाँ पर लोग बैटरी इंडिकेशन है यहाँ पर एंजिल में फंक्छन का लाइड है यहाँ बजाज का लोगो यहाँ आपको मिल जाता है रेल्ली मिटर जो की 9500 रप्म के बात जलती है एंजिन के बात करें तो एंजिन है 160.3 cc का ओईल कूल एंज उएक बाउट कर्ण करती है तो बहुत ही अच्छा परफॉर्म करती है या आधक अच्छा परफॉर्म करती है पर इस सेग्मेंट में और खिसी बाइक में nice इसे इसके डार्य 기оль हो गए device ही और हानerson रण्य तो यह सारे all the reference के आपको पाइर इसारी में आपको मिल गाटर्चे स्टेबिलिटी के हिसाब से बहुत ही अच्छी चीज है जो इंक्लूड की है बजाज ने फुटपेक्स ज्यादा रेर सट नहीं है बिलकुल बंब के नीचे आपके मिल जाएंगे क्योंकि एक अप्राइट सीटिंग पॉस्चर है जो की बहुत ही सही है एक निकेट बाइक के लिए और राइट कॉलिटी बहुत ही कमफर्टेबल है इस बाइक की तो पलसर नस वन सिक्ष्टी का लेंथ है 2017 mm और इसका विट है 803.5 mm इसकी हाइट की बात करें तो हाइट है 1060 mm और फ्यूल कैपासिटी इस टैंक की है 12 लिटर बाइक की ग्राउंट लिरेंस की बात करें तो बहुत ही सही है जो की है 177 mm की इसका वील बेस है 372 mm का और इसका करब वेट है 151 kg और पीछे आपको देख जो की हीट डिसिपेशन में बहुत ही अच्छा काम करता है इसकी बेकिंग भी बहुत ही ज्यादा अच्छी है फ्रंट में आपको मिल जाते है 90 by 90 सेक्शन के 17 इंच के टायर्स जो की ट्यूबलेस है और रेर में आपको मिलता है 120 by 80 सेक्शन का एक मूटा सा टायर जो की 160 के 160 काटिगरी में बहुत ही अच्छा है और काफी वाइड भी लगता है यह ओपेंचेंट सिस्टम है तो सेंटर स्टैंड भी जिया हुआ है आपको इसे हर 500 किलोमेटर में साफ करना पड़ेगा ताकि बाइक अच्छा से चले स्मूज चले गियर्शिप्ट से वह काफी स्लीक ह है और इसका 5-speed gearbox बहुत ही अच्छा से काम कर रहा है रिफाइनमेंट में यह बहुत ही ज्यादा अच्छी है एक बर यह 7000 rpm पर जाते हैं तो थोड़े से वाइब्रेशन्स हैंडल बार पे और फुट्टेक्स से थोड़े से सीट पर देते हैं बस उतना ही है और बाकि इस ग गाड़ी काफी असानी से टर्न हो गई है एक निकेट बाइक है तो इसका टर्निंग रेडियस काफी अच्छा है और जो आप टैंक देख रहे हैं बहुत ही मस्कुलर लग रहा है काफी अच्छा लग रहा है तो अब हम लोग कर लेते हैं इस बाइक का छोड़ा सा एक्सिले रहा हूं मेरे पास है बल से 220 और मुझे नहीं पता इसका रेब लिमीटर कहां पर है क्या है फिर भी मैं ट्राइ करूंगा कि बिल्कुल सही टाइम पर गेर शिफ्ट करूँ गाड़ी काफी अच्छी तरीके से एक्सेलरेट कर रही है और काफी अच्छा लग रहा है बाइक को चलाने में और यह रेड लाइन 9500 आर्पियम पर कर रही है आर्पियम लिमिटर फिर भी नहीं आ रहा है रेड लाइन तो कर रही है तो यह था छोटा सा एक रिव्यू बैजाज पलसर एनेस वन सिक्ष्टी के उपर कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरू बताईएगा वीडियो पसंद आये तो लाइक जरू कर दिजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए राइड सेफ स्ब्सक्राइब है